हेलो एवरीवन, तो गाइस आज मैं आपको एक प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा। जैसे अगर कोई भी वेबसाइट का यूआरएल को सर्च करते हो, अगर आपका खुद का वेबसाइट है, ब्लॉग स्पॉट पर है या फिर ब्लॉगर के ऊपर में है या फिर डोमेन ले रखा है, तो अगर वेबसाइट का सिर्फ यूआरएल को सर्च करोगे तो आपकी वेबसाइट नहीं आती है। अगर उसका पोस्ट भी सर्च करोगे तो नहीं आती है। जैसे मैं दिखा देता हूँ, ये मेरा वेबसाइट का होम पेज है। अब इसको मैं सिर्फ यहाँ पर नाम को मैं सर्च करता हूँ तो एक सेटिंग करना पड़ता है। सेटिंग जैसे ही कंप्लीट कर लोगे तो आपका वेबसाइट आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, ये मैंने सर्च कर लिया कर्नाटका स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी। अब ये वेबसाइट मेरे पास आई नहीं है, जो मेरा ये वाला वेबसाइट है, वेबसाइट खुली नहीं है, इसमें यहाँ पर सर्च रिजल्ट में शो नहीं किया हुआ है। अब यहाँ पर एक चीज़ से आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि ये स्टेट का मीनिंग यहाँ पर अलग लिखा हुआ है और यहाँ पर देखोगे ये वेबसाइट में जो स्टेट का मीनिंग अलग लिखा हुआ है, ये दोनों दूसरे वेबसाइट है। मैं एक बार कंफर्मेशन के लिए इसको भी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखोगे मैंने ओपन यहाँ पर कर लिया है, तो ये बिल्कुल दूसरे वेबसाइट है और ये मेरी वेबसाइट नहीं है। तो ये वेबसाइट को कैसे अपना लाना है सर्च इंजन में, और उसके बाद एक चीज़ मैं और दिखा देता हूँ। अगर इसको मैं पोस्ट ओपन करूँगा और पोस्ट को भी इसी तरीके से मैं सर्च करूँगा, जैसे यहाँ पर देखोगे होती क्या है, कोई भी पोस्ट को सर्च करते हैं तो पोस्ट भी नहीं आता है। ज़्यादातर ये ब्लो-, ये जो प्रॉब्लम है ब्लॉग स्पॉट के साथ आता है। लाइक अगर मैंने एक ब्लॉग स्पॉट वाली पोस्ट ओपन कर लेता हूँ, अब इसको मैं कॉपी किया और यहाँ पर मैंने लिखा साइट। अब साइट लिख कर मैं जैसे यहाँ पर देखा ये वाला जो सेमी कॉलम है डाला, उसके बाद कंट्रोल भी से मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं इसी को यहाँ पर पेस्ट करता हूँ तो हमारा साइट ये आ ही नहीं रहा है। यहाँ पर देख सकते हो ये साइट कभी भी यहाँ पर शो ही नहीं कर रहा है। तो एक सेटिंग होता है जो ब्लॉगर में आप लोग करना भूल जाते हो, उस सेटिंग को इनेबल कर दोगे तो ये Problem Solved हो जाएगा, क्योंकि मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम आ रहा था इस वेबसाइट के ऊपर में। तो हालांकि ये Problem Solved हो चुका है, मैं एक बार दिखा देता हूँ। तो मैं इस साइट का लिंक को कॉपी कर लिया और यहाँ पर देखोगे मैं साइट से इसको हटा देता हूँ और जो भी आपने लिंक को कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो सिंपल से इसको मैं पूरा हटा देता हूँ और जो मैंने कॉपी किया था उसको मैं पेस्ट करके दिखा देता हूँ। इंटर पेस्ट करना है तो यहाँ देख सकते हो तीन दिन पहले ये साइट इंडेक्स हो चुका है। बट प्रॉब्लम ये है कि इस साइट में जो होम पेज है वो होम पेज भी नहीं दिखा रहा है। और डायरेक्ट अगर यहाँ पर देखोगे साइट में देखो ये जो पोस्ट है, पोस्ट गूगल में इंडेक्स भी है, मैं एक बार वो भी चेक करा देता हूँ, लेकिन गूगल पर शो भी नहीं कर रहा है। तो हर चीज़ आपको सोल्यूशन मिल जाएगा, कैसे आपको सोल्व करना है वो भी मैं बतला दूंगा। सबसे पहले प्रॉब्लम डिस्कस कर लेते हैं ताकि क्लियरिफिकेशन आपको हो सके। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने सर्च कंसोल में इसको डाल दिया है, थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा। और यहाँ देखोगे साइट यहाँ पर गूगल में इंडेक्स है और पेज भी इंडेक्स हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो साइट में भी डिटेक्टेड हो चुका है और पेज भी सक्सेसफुल यहाँ पर दिखा रहा है और इंडेक्सिंग अलाउड भी है। बट प्रॉब्लम यह है कि अगर इस साइट टाइटल को और यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगा तो ये रैंक भी नहीं करेगा, क्योंकि ये साइट इंडेक्स है बट गूगल में है ही नहीं। और ये ऐसा नहीं है कि कोई ये टॉपिक है जो रैंक करेगा ही नहीं, क्योंकि ये टॉपिक हमेशा रैंक करेगा, इस तरीके के ज़्यादा पोस्ट है ही नहीं। तो ये कैसे फिक्स करना है और आपको कैसे रैंकिंग में भी लाना है, क्योंकि साइट को इंडेक्स हो गया है बट गूगल में दो दिखा नहीं रहा है, तो कैसे उसको शो करवाना है वो भी मैं बतला दूंगा। तो आइए सबसे पहले मैं blogger.com पर चला गया, जो भी साइट है उसको ही, जैसे ये कर्नाटका स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी वाली है तो इसको ही यहाँ पर ठीक करना है, क्योंकि इसका ही यहाँ पर साइट दिख नहीं रहा है और बिल्कुल गूगल में शो नहीं कर रहा है। तो इसको भी कैसे ठीक करते हैं वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले एक सेटिंग करना पड़ेगा, सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है और ये टाइटल है, टाइटल में आपको वही टाइटल लाना पड़ेगा जो टाइटल आपका डोमेन है। अब यहाँ पर मान के चलो मेरा ये रहा टाइटल, अब इसको ही सिंपल से कॉपी करते हैं। यहाँ तक कॉपी करना, एच टी पी पी एस वगैरह कॉपी मत करना, सिर्फ इसका टाइटल को यहाँ पर चाहिए। तो टाइटल का शो कराने के लिए इसको ऐसे क्लिक करना है और इसको इस तरह से पेस्ट कर देना है। बीच में आप गैप डाल देना ताकि आपको देखने में साइट आपको अच्छा लगेगा। अब इस तरीके से मैंने लिख दिया कर्नाटका स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी। अब मैं इसको सेव कर लेता हूँ। अब यहाँ देखोगे इसको कॉपी दोबारा मैं कर लेता हूँ क्योंकि मुझे इसको डिस्क्रिप्शन वगैरह में भी डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन है, डिस्क्रिप्शन में भी आपको इस तरह से डालना पड़ेगा। और मैं सेटिंग बताऊंगा क्योंकि आपको पूरे सेटिंग करना पड़ेगा, हर होम पेज, उसके बाद जो भी पोस्ट लिखते हो इंडेक्स हो चुका है बट दिखेगा नहीं, तो वो सारी चीज़ Problem Solved हो जाएगी। अब यहाँ देखो जॉब से रिगार्डिंग है तो जॉब से रिगार्डिंग लिख सकते हो। जैसे मेरा यहाँ पर बाइक एसेसरीज है तो मैं बाइक लिख देता हूँ, और जो भी यहाँ पर डालना चाहते हो जितने भी आपको कैटेगरी है डिस्क्रिप्शन के तौर पर आप डाल सकते हो। तो मैं इतना आपको डाल के दिखा देता हूँ। अब आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा, हो सकता है अब बाय डिफॉल्ट ब्लॉगर में ऑफ होता है विजुअल टू सर्च इंजन, इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने से ही आपका सर्च इंजन में आपकी साइट दिखेगा। यहाँ पर सेटिंग है उसको भी करना पड़ेगा क्योंकि एक जस्ट नॉर्मल सेटिंग है। उसके बाद देखो कस्टम डोमेन डाल रखा है तो कस्टम डोमेन को इनेबल करना। अगर ब्लॉग स्पॉट पर है तो ब्लॉग स्पॉट पर ही दिखेगा, कस्टम डोमेन का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। और रिडायरेक्ट को जरूर आपको इनेबल करना है, इस तरीके से आपको साइट भी खुलेगा। अब नीचे आ जाता हूँ, नीचे एच टी पी पी एस को भी इनेबल रखना है और ये रिडायरेक्ट को भी इनेबल रखना है। अब जो मेजर यहाँ पर सेटिंग है वो मैं बता देता हूँ। तो सबसे नीचे आपको आ जाना है, इस तरीके से नीचे आओगे तो एक मेटा टैग का एक ऑप्शन मिलेगा। अब मेटा टैग से ही आपका यहाँ पर प्रोग्राम शुरू होती है और यहाँ देखोगे एरर एंड रीडायरेक्ट इसको भी सही करना पड़ता है। तो सबसे पहले देखोगे मेटा टैग में आपको क्या क्या डालना है। तो मेटा टैग में जाना है, सबसे पहले सर्च डिस्क्रिप्शन में जो भी आपका टॉपिक से रिलेटेड है वही आपको डालना है। तो मुझे यहाँ पर देखो मैं सिंपल से दिखा देता हूँ, ज़्यादा आपको यहाँ पर ये डालना जिससे आपका जॉब अपडेट से है तो गवर्नमेंट जॉब डाल सकते हो, जॉब अपडेट डाल सकते हो, कुछ भी जॉब जैसे लेटेस्ट जॉब डाल सकते हो, पॉपुलर जॉब डाल सकते हो, प्राइवेट जॉब डाल सकते हो। इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा मेटा टैग में। मैं सिंपल से आपको लिख के दिखा दे रहा हूँ। अब नीचे आ जाता हूँ, नीचे आने के बाद देखोगे मैंने सर्च डिस्क्रिप्शन दो ही डाल दिया है। और उसके बाद देखोगे यहाँ पर क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग, अब यहाँ पर ही मेजर इशू होती है। मेरा क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग यहाँ बंद है तो कभी भी गूगल में नहीं दिखाएगा। और हमेशा डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट अगर आपको ब्लॉगर पर नया नया क्रिएट किए हो तो हमेशा ये ऑफ ही मिलेगा और इसके साथ जो होम पेज का है ये भी ऑफ मिलेगा। तो कभी भी यहाँ पर देखोगे सर्च इंजन में यहाँ शो नहीं करेगा आपकी वेबसाइट। तो सबसे पहले इसको इनेबल करना है। उसके बाद आपको custom robot dot T S T आपको क्रिएट करना पड़ेगा। तो कैसे क्रिएट करते हैं वो भी मैं बतला देता हूँ। तो गाइस साइट मैप बनाने के लिए इस तरीके से फॉर्मेट आपको होना चाहिए। अगर ये चाहो तो फॉर्मेट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। सिर्फ आपको फॉर्मेट में आपका डोमेन का चेंज करना पड़ेगा नेम। यहाँ पर देखोगे मैंने अपना डोमेन को होम पेज डाल रखा है। उसके बाद इस फॉर्मेट में इसी तरीके से लिखना है क्योंकि बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से फॉर्मेट बता रहे हैं। तो साइट मैप को आप डिसअलाउ करोगे तो आपका वेबसाइट पर कोई भी पेज इंडेक्स नहीं होगा। लेकिन अगर आप इस तरीके से डालोगे, अलाउ करोगे, क्योंकि मैं एक खुद नहीं बता रहा हूँ, अगर मैं आपको यहाँ पर ब्लॉग पढ़ाऊंगा तो गूगल की खुद एक पॉलिसी है, उसमें खुद इन्होंने मेंशन कर रखा है। तो इस तरीके से मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको साइट मैप बनाना है और साइट मैप सबमिट करनी कैसी है वो भी मैं बता देता हूँ। अब आपको करना क्या है, जैसे आप इस तरीके से बना ली हो तो कंट्रोल ए से कॉपी कर लेना, सेलेक्ट कर लेना और कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना। और यहाँ पर देखोगे जो भी आपने साइट मैप बना रखा है, लाइक मेरा ये ब्लॉग है। अब यहाँ पर देखो कोई भी साइट मैप नहीं है। अब इसमें मैं पेस्ट कर देता हूँ।
सेम इसी तरीके से मैं हर एक ब्लॉग में डालता हूँ, तो आपको भी इसी तरीके से डालना पड़ेगा। यहाँ सर्च इंजन को डिसअलाउ ही ऐसे इस तरीके से करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर दूसरे बोट लिख देते हो, गूगल बोट लिख देते हो, तो गूगल का क्रॉलर आएगा, बोट आएगा जो आपकी वेबसाइट को इंडेक्स ही नहीं करवा पाएगा। इतना सेटिंग करने के बाद इसको सेव कर लेना है। जैसे ही सेव करोगे सेव हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब सेव होने के बाद देखोगे तो ये वाला ऑप्शन आपको इनेबल करना पड़ेगा, क्योंकि इसी ऑप्शन के अनुसार आपका रोबो डॉट टी वर्क करेगा और टैग वगैरह भी इंडेक्स होगा। तो इसको भी ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग आती है जो होम पेज के लिए आता है। होम पेज आपको यहीं से इंडेक्स होगा, क्योंकि अभी आपको दिखाया था कि मैंने जैसी वेबसाइट का यूआरएल डाला तो हमारी वेबसाइट इंडेक्स ही नहीं हो रखी थी, तो होम पेज दिखा नहीं रहा था। तो इसको आपको क्लिक करना है होम पेज कर, और यहाँ देखोगे नो इंडेक्स, यहाँ पर ऑल और नो डीपी पर आपको सिलेक्ट करने देना है। तो मैं यहाँ पर देखो यहाँ जाता हूँ, डीपी मैं यहाँ पर ऑन कर देता हूँ, सेव आइकन पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ देखो आर्काइव एंड सर्च आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है, नो यहाँ पर डालना है नो इंडेक्स। तो नो इंडेक्स डालने के बाद आपको यहाँ पर डालना है नो डीपी। अब इस तरीके से इसको भी इनेबल कर देनी है। अब मैं यहाँ पर इसको भी सेव कर देता हूँ। अब हमारा जो थर्ड पोस्ट है, यहाँ पर देखो पोस्ट एंड टैग है, तो इस तरीके से इसको भी क्लिक करना है, इसको भी ऑल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नो डीपी पर क्लिक करना है, सेव कर देना है। अब इस तरीके से जितने भी ये सेटिंग है इसको इनेबल कर दोगे तो आपकी होम पेज को अलाउ करेगा कि होम पेज को भी इंडेक्स कराओ, और होम पेज इसी तरीके से इंडेक्स होगा। आप चाहे तो गूगल सर्च में भी देख सकते हो। ये जो यहाँ पर मोनेटाइजेशन है जिसको भी ऑफ ही रहने देना, क्योंकि ये आपको तभी इनेबल करेगा जब एडसेंस अप्रूव्ड हो जाएगा और आपको कोई रोबो डॉट टी की जगह पर आपको यहाँ पर जिस तरीके से रोबो डॉट टी मिला है उस तरीके से एड्स डॉट टी आपको दिया जाएगा, तो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। अब बाकी आपका सेटिंग सब चीज़ सही है, लेकिन ये आपको सेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है गूगल सर्च में, और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन भी इसी सेटिंग के बदौलत काम करता है। जैसे इनेबल रखोगे तो पोस्ट इंडेक्स होगा, नहीं इनेबल रखोगे तो पोस्ट इंडेक्स नहीं होगा, साइट मैप इंडेक्स नहीं होगा, गूगल साइट आपको इंडेक्स नहीं होगा। लेकिन एक और सेटिंग है जो आपको करना पड़ेगा, वो है साइट मैप। अब साइट मैप कैसे सबमिट करते हैं वो भी मैं बतला देता हूँ। सबसे पहले देखोगे जो भी यहाँ पर मैंने रोबो डॉट टी डलवाया था वहाँ को ओपन कर लेना है। जैसे मैं नीचे आया और ये रहा रोबो डॉट टी। अब नीचे आना है और देखोगे ये जो एक्सएमएल है इसको कॉपी कर लेना मैप ही होता है, लेकिन कैसे सबमिट करने हैं वो मैं बतला देता हूँ। सबसे पहले देखोगे ब्लॉगर की सेटिंग पे आ जाते हैं, उसके बाद देखोगे यहाँ पर गूगल सर्च कंसोल इसको ओपन कर लेना है। मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। तो गाइस यहाँ पर देखोगे मेरा ये रहा गूगल सर्च कंसोल। अब यहाँ पर आ जाता हूँ साइट मैप के ऑप्शन पर। अब साइट मैप मैंने सबमिट नहीं कर रखा है तो इसको मैं सबमिट कर देता हूँ। ध्यान रहे दो तरीके से साइट मैप सबमिट करना, एक एक्सएमएल होती है और एक एटम होती है, लेकिन एक्सएमएल सबमिट कर देना तो अच्छी तरीके से इंडेक्स भी हो जाएगा। और यहाँ देखोगे एच में भी जाना है क्योंकि दो तरीके से साइट मैप वेरीफाइड आपको कराया जाता है। अब यहाँ पर सिंपल सा लिखना है site map dot X M L. अब इस तरीके से लिखोगे तो ये भी वेरीफाइड हो जाएगा। मैंने यहाँ पर साइट मैप लिख देता हूँ, तो इस तरीके से मैं लिख दिया site map dot X M L. अब मैं सबमिट ऑप्शन पर आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, तो यहाँ देखोगे सबमिट हो जाएगा। टाइम लगेगा थोड़ा सा, सबमिट यहाँ हो चुका है लेकिन फेच नहीं हुआ है, थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगता है। अब इसको मैं रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, ये फेच हो जाएगा। गाइस यहाँ पर देखो थोड़ा सा टाइम लगेगा, पाँच से दस मिनट, तब तक ये इंडेक्स हो जाएगा। मैंने बहुत सारे इंडेक्स करवा रखा है, तो आपको इस तरीके से सबमिट करना पड़ेगा।
वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करो और ये इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इतना कर लेने के बाद आपको 10 से 15 दिन का इंतजार करना है। साइट में जैसे ही इंडेक्स होगा उसके बाद आपका जितना भी पेजेस है वो इंडेक्स होना शुरू हो जाएगा, गूगल में दिखना शुरू हो जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है जो ब्लॉगर लोग करना भूल जाते हैं और ये इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको जब तक नहीं करोगे तब तक एडसेंस अप्रूवल नहीं होगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट सेटिंग करोगे तभी आपकी साइट गूगल को दिखेगा, सभी यूजर को दिखेगा, जो भी आपकी साइट पर आना चाहते हैं उसको भी दिखेगा, तो वो भी आपको यहाँ पर करना जरूरी होता है। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, अगले वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि अगर आपका डोमेन डायरेक्ट सर्च कर रहे हो तो आपका डोमेन रिडायरेक्ट नहीं हो रहा डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट से, तो आपको कैसे उसको फिक्स करना है, क्योंकि जैसे मैंने भी यहाँ पर देखो सर्च कर रहा हूँ तो ये रिडायरेक्ट नहीं हो रहा है, तो इसको कैसे फिक्स करना है वो अगले वीडियो में बताऊंगा। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करो और अगर चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करो। कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे Instagram पर बता सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।